हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back again to Proxy Gyan. मैं आपका एजुकेटर सैयद शाहबाज दिल से स्वागत करता हूं हमारे Proxy Gyan यूट्यूब चैनल पे। तो आज का जो हमारा इंडियन पॉलिटी लेक्चर रहेगा दोस्तों, वो लेक्चर नंबर 22 के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आज का जो लेक्चर है हमारा वो पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में रहेगा। ओके, उसके मेरिट्स के बारे में, डीमेरिट्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा। उसके पहले उसके जो फीचर्स होते हैं उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। शुरू करने से पहले एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूं कि हमारे चैनल पे जो है बीपीएससी बच्चों के लिए एक टेस्ट सीरीज़ को शुरुआत किया हुआ है, ठीक है, जहां पे जो है आपको 20 फुल लेंथ टेस्ट होंगे, सॉरी 20 सेक्शनल टेस्ट होंगे और 5 आपको फुल लेंथ टेस्ट यहाँ पे दिए जाएंगे। इसके अलावा आपको जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी कवर किया जाएगा एंड uh, जो भी बच्चे बीपीएससी के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं उनके लिए प्राइवेट Telegram ग्रुप क्रिएट किया जाएगा दोस्तों। आपके डाउट जो है रियल टाइम पे सॉल्व किए जाएंगे, ठीक है। तो सब कुछ जो है यहाँ पे आपको सहूलत दी जा रही है with only cheap and affordable price, that is 499। ठीक है, सारा पैकेज आपको 499 में मिल जाएगा। तो आप ख़रीदना चाहते हैं तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूँगा, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, ताकि हमको भी मोटिवेशन मिले, और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को भी ऑन कर लीजिए ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं आपको टाइम टू टाइम उसका अपडेट मिलता रहेगा दोस्तों। तो अगर आपके पास इंडियन पॉलिटी की किताब जो सिक्स्थ एडिशन है, ठीक है, तो सिक्स्थ एडिशन जो इंडियन पॉलिटी की किताब है अगर आपके पास है तो उसको ओपन कर लीजिएगा, क्योंकि आपको भी समझ में आएगा कि हम कौन से चैप्टर में हैं। ओके, लाइन टू लाइन मैं आपको समझा रहा हूँ ईजी लैंग्वेज में ताकि आपको याद हो जाए। अगर किताब भी नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप जो है पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं ऑनलाइन में, आपको कहीं पे भी मिल जाएगी दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है हमारा सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट। जी हाँ, सो ये पार्ट थ्री है दोस्तों, जहाँ पे हम लोग अभी एंटर हो चुके हैं। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ सिस्टम क्या होता है, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ सिस्टम क्या होता है, राइट। सो इनके जो मेरिट्स और डीमेरिट्स हैं उसके बारे में मैं बताऊंगा आपको। तो यहाँ देखिए आपको article 74 and article 75 deal with the parliamentary system at the centre. वही अगर आर्टिकल 163 एंड आर्टिकल 164 की बात करें, so it deals with the you know states. So modern democratic governments are classified into two types. जितने भी आपने वर्ल्ड वाइड गवर्नमेंट्स देखा होगा टू टाइप्स के होते हैं। एक आपको पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता है, दूसरा आपको प्रेसिडेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखने को मिलता है दोस्तों। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे on the basis of nature of relation between executive and legislative organs of body, तो उनके रिलेशंस पे, ठीक है, आ, उनके स्ट्रक्चर पे इस गवर्नमेंट को, मतलब इस टाइप ऑफ गवर्नमेंट को डिज़ाइन किया जाता है दोस्तों।
ठीक है। एंड, uh, यहाँ पे अगर आप देखेंगे पार्लियामेंट्री सिस्टम जो गवर्नमेंट होती है वहाँ पे executive is responsible to the legislature, executive is responsible to the legislature in parliamentary form of government, ठीक है। वही अगर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करें, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में यहाँ पे एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर को कोई भी रिलेशन नहीं होता है दोस्तों, they are not at all responsible for that. ये एक बेसिक डिफरेंस आप, अ, याद रख ले सकते हैं। अगर आपको कोई पूछे क्या होता है डिफरेंस, तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में executive is responsible to the legislature, whereas president form of government में executive is not at all responsible to the legislature, ठीक है। और एक बात मैं आपको कहना चाहता हूँ यहाँ पे, अ, यहाँ पे प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो भी पॉलिसीज़ है, जो भी एक्ट्स है, वो सिर्फ एग्जीक्यूटिव अपने खुद के तरीके से बनाता है दोस्तों। एंड, uh, यहाँ पे इंडिपेंडेंस दी जाती है लेजिस्लेचर को in the respect of his term of office. और पार्लियामेंट गवर्नमेंट को हम और एक नाम से भी जानते हैं, ये भी याद रख लीजिए आप, एग्जाम में आपको पूछ सकते हैं। पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या कहते हैं? कैबिनेट गवर्नमेंट कहा जाता है दोस्तों। क्या कहते हैं? कैबिनेट गवर्नमेंट इसको कहा जाता है। और इस तरह के गवर्नमेंट आपने ऑब्वियसली देखा होगा यूके में, यानी ब्रिटेन में आपने देखा होगा, जापान में आपने देखा होगा, कनाडा में भी यही तरह की गवर्नमेंट है दोस्तों जो हमारे इंडिया में है। Presidential form of government on other hand you can see in US etcetera, okay, they are non responsible and non parliamentary दोस्तों, ठीक है। तो जैसा मैंने कहा कि पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को कैबिनेट गवर्नमेंट भी कहा जाता है, ठीक है। सो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को क्या कहते हैं? कैबिनेट गवर्नमेंट भी कहते हैं, ठीक है। एंड ये किसने रखा नाम, ये भी याद रख लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये आइवर जेनिंग्स ने रखा दोस्तों नाम। किसने रखा? आइवर जेनिंग्स। आई थिंक मेरी हैंड राइटिंग जो है थोड़ा अभी इंप्रूव हो रही है। <laughs> तो उन्होंने कहा था, एंड इनका मानना ये है कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो कैबिनेट होता है ना, कैबिनेट मिनिस्टर्स जो होते हैं, इट इज़ ए न्यूक्लियस। ओके, हर एक सेल का जो, हर एक एटम का जो न्यूक्लियस होता है, उसी तरह सेंटर पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन इसे माना जाता है दोस्तों। They are also called responsible government, जहाँ पे पार्लियामेंट को अकाउंटेबल होती है दोस्तों, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर सब कुछ, ठीक। एंड इसको जो है वेस्टमिंस्टर मॉडल ऑफ गवर्नमेंट भी कहा जाता है। This is also very very important. Parliamentary form of government को क्या कहते हैं, बहुत बार पूछा है एक्चुअली, इसको हम कहते हैं वेस्टमिंस्टर मॉडल, ठीक है, Westminster model form of government.
और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइम मिनिस्टर को जो है लीडर ऑफ द हाउस माना जाता है, लीडर ऑफ द कंट्री माना जाता है। उनको प्राइमस इंटर पेरेस मतलब फर्स्ट अमोंग इक्वल्स उनको कहते हैं दोस्तों। सो, उनके पावर, उनका इन्फ्लुएंस सिग्निफिकेंटली डिफर रहता है when when compare to the cabinet minister. और इस तरह की जो पार्लियामेंट्री हो या ब्रिटिश पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम हो, प्राइम मिनिस्टर का एक बहुत ही डोमिनेंट रोल होता है, बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट रोल यहाँ पे होता है, राइट। एंड बहुत सारे, एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे so British system of government as a prime minister government भी इसे कहते हैं कभी कभी जो है, जो इस तरह के जो ब्रिटिश फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है ना, तो इसको हम क्या कहते हैं, एक बार प्राइम मिनिस्टर गवर्नमेंट भी कहा जाता है, क्योंकि he is the leader of the house and he is the leader of the party, he is the leader of the country. Okay, so prime minister government भी इनको कहती है। So this is about the basic introduction of the parliamentary form of government and what is the difference between, एक जो एक दो डिफरेंस भी मैंने आपको बता दिया है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और प्रेसिडेंट्स फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। चलिए अब आगे बढ़ के देखते हैं फीचर्स ऑफ पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट दोस्तों, क्या क्या फीचर्स हैं वो भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम मेरिट्स और डीमेरिट्स इफ पॉसिबल मैं इसी लेक्चर में कवर कर लूँगा, अगर नहीं है तो मैं आपको जो है दूसरे लेक्चर में आपको कवर करवा दूंगा दोस्तों, but we will definitely cover it, don't worry about it. Okay, तो चलिए अभी features of parliamentary form of government हम देखते हैं। तो पहला है नॉमिनल एंड रियल एग्जीक्यूटिव। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जो है डायरेक्ट पब्लिक वोटिंग होती है, तो प्राइम मिनिस्टर जो है इलेक्ट होके आते हैं यहाँ पे, एंड पाँच साल तक इनकी रूलिंग पीरियड होती है दोस्तों। जो लोकसभा का जो टेन्योर होता है वो कितना होता है, पाँच साल का होता है। तो पाँच साल तक रूलिंग गवर्नमेंट जो है सारे इंडिया के पॉलिसीज़ को ओके इम्प्लीमेंट करती है, उसको डिज़ाइन किया जाता है। Executive is responsible for the legislature, क्योंकि ये जो प्राइम मिनिस्टर है, कैबिनेट मिनिस्टर है, ये सारे के सारे जो है लेजिस्लेचर के अंडर आते हैं। इन्होंने जो भी रूल्स पास किए, जो भी योजनाएं बनाई, जो भी प्रोग्राम्स बनाए, उसको एग्जीक्यूटिव जो है इम्प्लीमेंट करता है। एग्जीक्यूटिव के अंडर हम और आप जैसे लोग आते हैं, जैसे ऑफिसर्स हो गए, ऑफिसर कैटेगरी के लोग। बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे प्रेसिडेंट को जो है एक नॉमिनल एग्जीक्यूटिव की तरह रखा गया है दोस्तों, ठीक है। एंड प्राइम मिनिस्टर को एक रियल एग्जीक्यूटिव मानते हैं। And president is the first citizen of India भी कहा जाता है और हेड ऑफ स्टेट भी है दोस्तों। He is the first citizen of India and head of the state है। वेल प्राइम मिनिस्टर क्या है दोस्तों, he is the head of the government, क्योंकि अगर प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन अगर पास हो गया, ओके, तो उनकी जो गवर्नमेंट है वो गिर जाएगी। प्राइम मिनिस्टर को जो है रिज़ाइन करना पड़ेगा दोस्तों। जैसे ही प्राइम मिनिस्टर रिज़ाइन कर देंगे, सारे के सारे कैबिनेट मिनिस्टर, सारे के सारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, सबको रिज़ाइन करना पड़ेगा एंड पूरी की पूरी गवर्नमेंट जो है लैप्स हो जाएगी, कोलैप्स हो जाएगी।
तो इसीलिए प्राइम मिनिस्टर को क्या कहते हैं, he is called head of the government. ये नो कॉन्फिडेंस मोशन होता क्या है, किस तरह से पास करते हैं, आने वाले लेक्चर्स में आपको अच्छे से समझाऊंगा, बट यहाँ पे एक थोड़ा आइडिया आपको दे रहा हूँ। तो आर्टिकल 74 क्या कहता है, provides the council of minister जो headed by the prime minister to aid and advise the president in exercising of the function. The advice is so tendered that it is binding on the president. This is very very important. पहले जो है बाइंडिंग नहीं था, एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था, उसके बाद से जो है प्रेसिडेंट के ऊपर बाइंडिंग कर दिया गया था दोस्तों। तो आर्टिकल 74 क्या कहता है, एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं जिसको हेड करते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, ओके, एंड प्राइम मिनिस्टर साहब की उनकी और एडवाइस दे इनको बेसिस पे प्रेसिडेंट जी जो है अपने फंक्शंस को कैरी आउट करते हैं, and this advice is binding on the president हो गया, ठीक है। चलिए, और आर्टिकल 75 ये कहता है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, हाउएवर किसके रिकमेंडेशन पे, प्राइम मिनिस्टर के रिकमेंडेशन पे, दोनों के आर्टिकल्स है। तो नेक्स्ट है अभी मेजॉरिटी पार्टी रूल दोस्तों। सो, नाम में ही आपको पता चल रहा होगा, जब भी हमारे इंडिया में इलेक्शंस होते हैं, ऑब्वियसली अभी 2024 में इलेक्शंस होने वाले हैं प्राइम मिनिस्टर के, राइट। तो अभी सारे देश देखेगी कि हमारे प्राइम मिनिस्टर कौन रहेंगे, क्या रहेगा, सब कुछ अभी नेक्स्ट ईयर पूरा सब बदलने वाला है। तो जिसको, जिस पार्टी को सबसे ज़्यादा, सबसे हाई वोट्स मिलते हैं, ओके, तो ऑब्वियसली वही गवर्नमेंट जो है क्या करती है, रूल करती है दोस्तों। सो हाई वोट्स ले लीजिए, या फिर जिसके भी लोकसभा में मेजॉरिटी ऑफ द सीट्स मिल जाती है, मेजॉरिटी ऑफ द सीट्स को जीत लेते हैं, तो they will secure five years of government, they will form five year of government. Okay, and जो भी उस पार्टी का लीडर होता है, ओके, अब सपोज मान लीजिए बीजेपी, सो बीजेपी पार्टी के लीडर कौन थे हमारे, नरेंद्र मोदी जी थे, ओके। सो ऑब्वियसली जो लीडर ऑफ द पार्टी हैं वो क्या बन जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बन जाते हैं दोस्तों। और जितने भी अदर मिनिस्टर्स हैं, ओके, सब कुछ अपॉइंट किया जाता है किसके द्वारा, याद रख लीजिए प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, however on aid and advice, okay, on aid and advice of किसका, प्राइम मिनिस्टर का, ठीक है। आर्टिकल 75 मैंने आपको वही बोला था। अगर कोई भी पार्टी को कुछ मेजॉरिटी नहीं मिलती है, no single party, okay, majority नहीं मिलती है, तो उस वक्त जो है हम लोग एक कोलेशन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को फॉर्म करते हैं दोस्तों। Okay, coalition form of government को बनाया जाता है, जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज मिलके जो है अपने रोल्स को डिसाइड करते हैं। इंडिया ने कोलेशन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को भी देखा है, ओके, किस तरह से ये लोग रूल करते हैं, बट इनके पास जो है कोलेशन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हमेशा से खतरा बना रहता है कि अगर यू नो पार्टी डिसॉल्व होने का खतरा बना रहता है दोस्तों, अगर कोई भी एम एल एस की सपोर्ट विड्रॉ हो जाए तो गवर्नमेंट गिर जाएगी। Again they have to prove the majority of the members in the Lok Sabha. तो बट एनी हाउ ये दस सालों में तो हम लोगों ने कोएलिशन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखा नहीं, क्योंकि बीजेपी ही जो है रूल करती आ रही है। 2014 में जैसे ही कांग्रेस का टाटा बाय बाय हो गया था, ओके, तो उसके बाद बीजेपी आई, 2019 में उन्होंने फिर जीता। अब फिर 2024 में इलेक्शंस आने वाले हैं, तो देखते हैं क्या होता है, किस तरह से बाजी पलटती है, क्या होता है, देखा जाएगा। पब्लिक किस को वोट डालेगी, कौन बनेंगे हमारे prime minister, next prime minister, या फिर ऐसा भी माना जा रहा है कि हमारे इंडिया में दोबारा से एक फिर कोalition फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखने को मिलेगा। But let's see, time will decide. तो नेक्स्ट है हमारा कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी दोस्तों। सो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें, देखिए this is one of the basic principle of parliamentary form of government. जैसे मैंने कहा आपको कि अगर नो कॉन्फिडेंस इन मोशन पास हो जाता है पीएम के खिलाफ, तो इनको रिज़ाइन करना पड़ेगा। इनको रिज़ाइन करने से क्या होगा, जितने भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं इनको भी रिज़ाइन करना पड़ेगा। एंड एवरीथिंग, एंटायर जो गवर्नमेंट होती है वो क्या हो जाती है दोस्तों, डिसॉल्व हो जाती है, ठीक है। तो इससे हमको ये पता हो रहा है कि प्राइम मिनिस्टर और council of minister they are responsible for this government, collective responsible है दोस्तों। They act as a team, okay, अगर डूबेंगे तो साथ में डूबेंगे, okay, they swim and sink together. The principle of collective responsibility implies that Lok Sabha can remove the ministry from office by passing of the no confidence motion. जैसे मैंने अभी अभी आपको बताया था कि अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया तो सबको रिजाइन करना पड़ेगा, सारे के सारे जो गवर्नमेंट है वो क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी दोस्तों। एंड जैसे ही डिसॉल्व होगी फिर से री इलेक्शंस किए जाएंगे और दोबारा से जो है इसको फिर चुना जाएगा हमारे prime minister. So they are collective responsibility. ऐसा नहीं कि सिर्फ प्राइम मिनिस्टर ने रिज़ाइन कर दिया तो उनकी जगह पे दूसरे पीएम को बिठा देंगे, नहीं दोस्तों, पूरी की पूरी council of ministers, okay, cabinet ministers, सब के सब गवर्नमेंट खाली करना पड़ेगा। This called collective responsibility. वही बात करें अभी पॉलिटिकल होमोजिनिटी की। This is also one of the most important feature of the parliamentary system, ठीक है। पॉलिटिकल होमोजिनिटी, होमोजिनिटी का मतलब क्या होता है पहले वो जान लीजिए। होमोजिनिटी का मतलब ये है same thinking, okay, same uniform रहना। तो अगर आप इस वर्ड को इस पॉलिटिकल फील्ड में अगर आप अप्लाई एम्प्लाई करेंगे तो जितने भी प्राइम मिनिस्टर्स हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, सारे के सारे एक ही पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते हैं। So they will share same political ideology. This is a correct word actually, okay, same political ideology.
Okay, same political ideology. In the case of coalition government the ministers are bounded by consensus, मतलब रजामंदी के साथ इनको पास किया जाता है। जो भी बिल हो, जो भी प्रोग्राम्स हो, कुछ भी हो, क्या करते हैं, सो कंसेंसस के साथ उसको पास किया जाता है दोस्तों। ठीक है, जैसे पॉलिटिकल होमोजेनिटी, मतलब सारे के सारे सेम पॉलिटिकल आइडियोलॉजी रखते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अभी डबल मेंबरशिप की दोस्तों। Okay, the ministers are the member of both legislature and executive. ठीक है, सो कई सारे के जो पार्टी के मिनिस्टर्स होते हैं, जो एक ही पार्टी के, जो रूलिंग पार्टी के होते हैं, they are the members of legislature and क्या होता है दोस्तों, they are also the members of the executive. So double membership यहाँ पे आपको इजीली मिल सकती है। इससे क्या होता है कि आप जो है लॉ बनाने में भी अपने एडवाइस को, अपने सजेशंस को दे सकते हैं, और उसी लॉ को जब इम्प्लीमेंट होता हुआ भी आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से इसको ग्राउंड लेवल पे किया जा रहा है, क्या क्या रियलिटी है। क्योंकि लॉ बनाना तो आसान है, जब तक आप उसको इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो आपको ग्राउंड रियलिटी पता नहीं चलेगी, आपको चैलेंजेस क्या क्या हैं आपको पता नहीं चलेगा दोस्तों। तो ये पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का एक यूनिक फीचर है, जहाँ पे मिनिस्टर्स जो है they will be the both members for legislature and executive. And constitution ये भी बताया the member who is not a और the minister who is not a member of parliament, okay, तो उनको जो है सिक्स मंथ्स का टेन्योर दिया जाता है। मिनिस्टर तो बन गए बट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं है दोस्तों, यहाँ लोकसभा में नहीं है या फिर राज्यसभा में नहीं है, तो उस मिनिस्टर को सिक्स मंथ्स का टाइम दिया जाता है, he has to become the member of the Lok Sabha and Rajya Sabha. Okay, clear हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं leadership of the prime minister. So leadership of the prime minister is an vital role. अगर आप मुझे पूछेंगे, मैंने कहा था ना डोमिनेंट रोल होता है हर एक government, because he plays very important leadership role in the system of government and he is the leader of the council of minister, he is the leader of the parliament. ठीक है, next he is the leader of the party also. Leader of the party बने तभी जाकर तो उनको प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है दोस्तों, right. And in this capacity he plays a very significant and highly crucial role in functioning of the government. कोई भी पॉलिसीज ले लीजिए आप, कोई भी योजनाएँ ले लीजिए, एंड uh, कुछ भी इम्प्लीमेंट करना हो, राइट, सारे के सारे जो है पीएम की रजामंदी से इसको इम्प्लीमेंट किया जाता है। तो he obviously he is the leader of the council of minister, he is the leader of the parliament and he is the leader of the party also दोस्तों।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा dissolution of the lower house. Dissolution तो ऑब्वियसली जब आप ल-, एक बार गवर्नमेंट को फॉर्म कर लेते हैं, ठीक है, तो आपका जो लोअर हाउस होता है, जो लोकसभा होती है, उसका टेन्योर कितना होता है दोस्तों? जनरल बात करें तो उसका टेन्योर होता है पाँच साल। ठीक है, हाँ, अगर इंडिया में उस वक्त अगर इमरजेंसी लग जाए, ओके, नेशनल इमरजेंसी लग जाए, तो उस वक्त जो है इनका टेन्योर एक साल तक एक्सटेंड किया जाता है, तो टोटल हो जाता है इनका टेन्योर सिक्स ईयर्स दोस्तों। ये वेरी रेयर केसेस होते हैं, बट जनरल बात करें, जनरल में इसका जो टेन्योर होता है वो पाँच साल होता है, राइट। तो यहाँ पे अगर आपने देखा होगा डिसोल्यूशन ऑफ लोअर हाउस की बात की गई है दोस्तों। तो प्रेसिडेंट अगर चाहे लोकसभा को डिसॉल्व कर सकते हैं, प्रेसिडेंट अगर चाहे लोकसभा को डिसॉल्व कर सकते हैं, बट हाउएवर प्रेसिडेंट के हाथ में वो सिंगल पावर नहीं दिया गया है। Okay, he doesn't have any single power. President को तभी डिसॉल्व कर सकते हैं लोकसभा ऑन द एडवाइस, किसकी एडवाइस पे? On the advice of prime minister. ठीक है, सो प्राइम मिनिस्टर जब एडवाइस देंगे तभी जाके प्रेसिडेंट लोकसभा को डिसॉल्व करेंगे। उनकी मर्जी या फिर उनके हाथ में नहीं है पावर हो कि ऐसे ही डिसॉल्व कर दें। बिफोर इज एक्सपायरी ऑफ पाँच साल से पहले जो है उनको डिसॉल्व किया जा सकता है, और फ्रेश, फ्रेश इलेक्शंस भी यहाँ पे रखते हैं दोस्तों। ठीक है, दोबारा से इलेक्शंस करवाए जाते हैं। एंड ये इससे ये पता चलता है कि executive enjoys the right to get the legislature dissolve in the parliamentary system. Okay, so legislature का जो है भरोसा नहीं होता है, कभी भी डिसॉल्व हो सकते हैं, इवन दो ऐसा हुआ नहीं है अभी तक। ओके, सो पाँच साल का इनको टाइम दिया जाता है, बट उससे पहले भी हम डिसॉल्व कर सकते हैं, उसका ऑप्शन रखा हुआ है दोस्तों, राइट। सो नेक्स्ट बात करें secrecy, secrecy not secrecy, it's a secrecy. तो सीक्रेसी भी जो है एक वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर है, बिकॉज जो भी मिनिस्टर्स ऑपरेट करते हैं ना on the principle of secrecy of procedure, he should not, ही और she can not divulge information about their proceedings दोस्तों। They can not divulge, they can not divulge the information about their, किसके बारे में, प्रोसीडिंग्स के बारे में जो हुए रहते हैं, they can not disclose the information, right. Policies के बारे में, जो भी पॉलिसीज ये लोग डिसाइन, डिज़ाइन, यू नो, डिसाइड करते हैं सब कुछ, एंड वॉट एवर द, uh, डिसीजंस के बारे में, ठीक है। So procedure, policies, decision, and they can, they should take the oath of secrecy before entering the office दोस्तों। यहाँ देख लीजिए, तो यहाँ पे जो है ओथ ऑफ सीक्रेसी होता है जो कि हर एक मिनिस्टर को लेना पड़ेगा जो भी इलेक्ट होते हैं यहाँ पे लोकसभा में। ओके, तो एंड इनको, इनको कौन दिलाता है दोस्तों? It can be administrator, So administered by president of India, ठीक है। सो ओथ ऑफ सीक्रेसी जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एडमिनिस्टर करते हैं and it is very important क्योंकि मिनिस्टर की जिम्मेदारी होती है कि he should he should not divulge any information. Okay, कोई भी सिक्योरिटी इश्यूज को लेकर हो, ओके, सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन लेकर हो, तो कोई भी आप इसको रिवील नहीं कर सकते। So this are the features of parliamentary system. उम्मीद है कि आपको आज का मेरा लेक्चर पसंद आया होगा दोस्तों। धीरे धीरे पढ़ाऊंगा, डिटेल में समझाऊंगा, ऐसा नहीं कि हम एक रात में किताब ख़त्म करने बैठे हैं, बहुत ही लंबा किताब है ये, अगले दो तीन महीने तो लग जाएंगे, कंप्लीट करेंगे हम ज़रूर इंशाल्लाह। ठीक है, तो चलिए मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। Take care, stay safe, stay healthy, thank you so much.